उसको निलंबित करो, उसको बाहर करो, उस पे FIR करो, सीधे सीधे थाना से कर दो क्यों लोग। JP का मंत्र है, सत्य को हजार बार और एक हजार बार वो, जो लिखा है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ यह रूल को कहती है कि किसी भी समीती के, सिलेक्ट कमिटी के गठन के लिए, आप नाम प्रस्तावित करते हैं, कोई भी सांसद नाम प्रस्तावित कर सकता है, और जिस मेंबर का नाम प्रस्तावित किया जाता है, उस मेंबर का ना साइन चाहिए, ना उस मेंबर का सिगनेचर च यानि कि इस रूल की किताइब में कहीं नहीं लिखाए कि सिलेक्ट कमिटी के गठन के लिए नाम परस्तावित किये जाते हैं तो नास्वर सरकार है आपकी वो कागस दिखाओ मुझे जहां पर हस्ताक्षा है चुनाती देता हूं मैं लेकिन प्रोसेस यह होता है कि जब भी मोदी सरकार ने सुरू कर दी है जो सरकार के खिलाब बोले इसकी सदस्ता खतम करो इसको निलंबित करो बाहर करो उस पे एफ आई आर करो सीधे सीधे ठाना स्कर दो क्यों लोगतंत्र का ड्रामा पीट रहे हो और दुनिया की सबसे बड़ी अफवाह कंपनी भारती जंता प मंत्री हो इतना सामान ज्यानतों सदन की कारवाई के बारे में रखो सेलेक्ट कमेटी में किसी भी सदस्ति के द्वारा किसी भी सदस्ति का नाम प्रस्तावित किया जा सकता है उसके किसी सिगनेचर की जरूरत नहीं होती कहां से कानून लेके आई ग्री मंत्री जी आप आप इतना जानते हैं और हम लड़ेंगे और किसी तरीके से अगर आपने हद कंडे अपना कर रागो चड़ा की सदस्ता खतम की तो दुबारा चुनके आजए तो इसलिए छूट और अखवा मत फैलाइए कोई भी सदस किसी का भी नाम प्रस्तावित कर सकता है बाकी और विस्तार स नियमों के बारे में रागो चड़ा जी आपके सामने जान करीजेए पी का मंत्र है लाएं सत्य को ख़ार बार और एक हजार वाद वो सच्चा मंत्र के तहत मेरे खिलाफ एक दुष प्रचार प्रोपगेंड़ा किया गया नहीं सा फर्जीवाड़ा हो गया कौन से जाली दस सीडिंग शुरू करती है तो वो शक्स उस पर कोई सारवजनिक बयान नहीं देता कोई पब्लिक स्टेटमेंट नहीं देता लेकिन मेरे को मजबूरन भारतिये जंता पार्टी के जूट का परदा फाश करने के लिए आपके सामने आना पड़ा क्योंकि इतना दुष परचा लिखा है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ यह रूल वो कहती है कि किसी भी समीती के सिलेक्ट कमिटी के गठन के लिए आप नाम प्रस्तावित करते हैं कोई भी सांसद नाम प्रस्तावित कर सकता है और जिस मेंबर का ना साइन चाहिए ना उस मेंबर का सिगनेचर यानि कि इस rule की किताब में कहीं नहीं लिखा कि select committee में किसी भी शक्स का member का नाम देने के लिए आपको उस प्रस्तावित proposed member की written consent या signature चाहिए लेकिन एक जूठा प्रचार फैलाया गया कि फरजी बाड़ा हो गया sign का मैं आपको आगे बताना चाहता हूँ कि जब भी select committee के गठन के लिए नाम प्रस्तावित किया जाते हैं तो ना signature लिया जाते हैं ना signature जमा किया जाते हैं ना signature की जरूरत हो no signatures are required, no signatures are taken and no signatures are तो जब किसी का हस्ताक्षर लिया ही नहीं, जब कोई हस्ताक्षर जमा किया ही नहीं तो ये फरजी sign का जो एक अफ़वा फिलाई जा रही है ये सरासर गलत, जूट और बेबुनियाद ये मैं कानून की position के हिसाब से बता रहा हूँ चुनाथी देता हूँ मैं अगर आप कह रहे हैं मैंने कोई कागश जमा किया हो जिसमें गलत तरूक्या से किसी के sign किये गए है तो वो कागश लेता रहा हूँ, मैं आपको चुनाथ साथियों, मैं आपको आगे बताना चाहूँगा कि BJP के अज्ञान का उनके ignorance का तो मेरे पास कोई लाज नहीं लेकिन process यह होता कि जब भी कोई विवादत, controversial, bill सदन के भीतर आता है तो एक समिती गठन के एक प्रक्रिया बताई गई है कि अगर कोई member चाहे कि इस bill पर मतदान ना हो, इस bill पर और चर्चा हो और इस bill में क्या changes किये जाएं, वो बताई जाएं उसके लिए एक समिती का गठन, उस समिती में कुछ नाम परस्ताविद किये जाएं और जिस शक्स को उस समिती में नहीं रहता, वो अपना नाम विड़ाओ कर लेता है दस में से आज मेरा नियोता स्विकार जाएं, दो लोग मेरा नियोता नहीं स्विकार, उर्टा मुझे कहते हैं, तुमारी हिम्मत कैसे होगी हमें नियोता दे, तुम कैसे, तुमारी हिम्मत कैसे होगी, मजाई कैसे होगी कि तुमने हमें अपने जरम दिन का नियोता दे, य लेकिन वो दो लोग मुझसे खफा हो गए। मैं आपको दूसरों तरीके से समझाने का प्रयास करते। आज इस प्रेस कॉंफरेंस में इतने सारे पत्रकार आएं। मैंने अपनी पाटी को दस पत्रकारों का नाम प्रस्तावित किया कि इन 10 पत्रकारों को आप आज की प्रेस कॉंफरेंस में बुला लीजेगा। मैं मीडिया से संब्राद करना चाहता। दस में से आज पत्रकार आगए, दो पत्रकार नहीं आएं। और जो दो पत्रकार नहीं आए वो कहते हिनकी हिम्मत कैसे होई हमें नियोता देने का press conference, दो पत्रकार नराज, ये साफ तौर इस समस्या का एक सरल सा exam, मैं ये बात रखना चाहता हूँ कि जो मेरे खिलाफ complaints दर जिस मामले को committee of privileges को refer करागे, उसका ये parliamentary bulletin है, सरकारी document, मैं आज बहुत सबूत लाए हूँ दिखाने के लिए आप सबको, तांकि द किसी भी शब्त का प्रियोग नहीं किया गया, सिरफ इतना बोला गया कि इसकी जाच करके बताईए, अगर कोई forgery होती, कोई फर्जी वारा होता, signature शब्त का प्रियोग तो कम से कम किया गया होता, इस parliamentary bulletin में, ये सरकारी दस्तावेज है, राजसगा से क्रिटेरियट का, मैं जिसमें स्वर्गे इंद्रा गांधी जी का नाम आता है, मनमोन सिंग जी का नाम आता है, मुरार जी देसाई जी का नाम आता है, सुष्मा स्वराज जी का नाम आता, अरून जेटली जी का नाम आता है, वो श्रेणी के अंदर अगर हमें भी शामिल किया गया, कोई बात नह मजबूती से अपना जवाब विशेशादिकार के सामें मैं शहीदे आजम भगत सिंग की धर्ती से आता हूँ और पूरी नियाई की लड़ाई लड़ूँगा और मेरा विश्वास है कि कमिटी और प्रिवलेजिज अंत का लूद और पानी का पानी करकर नियाई अवश्यक ये बात थी कि क्या हुआ अब मैं आपको संशेट में बताना चाहता हूँ ये हुआ कि विवाद कहां से ख़लाओ क्यों इतनी अफ़ाद ये इसने फैल सवाल कैसे पूछे और कैसे इस इस सुपारी, हमें है सबसे बड़े सब्सक्राण पर्ठाइ姥 येसा कि ग्रेमंजरी कहते है इस शुपारी जितनी पाटी're उवास अंसद ने दुस्क्राइक सबसे बड़े सदन में खड़ोगे विखते सऑ गे सबसे नेताउं से दूसरा notice committee of privileges का मुझे आये it is the second time मुझे किसी विशे में committee of privileges एक ही अफ्ते में शायद इतिहास में कभी आजसे पहले ऐसा हूँ और मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज के समय हर संभव प्रयास किया जा रहा है कि विपक्ष की अवास को दबाया जाए जैसे राहूल गांदी जी की membership छीन हमारे दो सांसत संजे सिंग जी तुमार इंकू जी दोनों को suspend कर दिया लीडर ओफ आपोजिशन का माई कॉफ किया जाता है अगर कोई विपक्ष का साथी खड़े होकर अपनी बात रखता है तो सदन के अंदर खड़ी मंत्री उन्हें धंकी देते हैं कि तुमारे गर enforcement डिरेक्टरेट आजाएगी CBI आजाएगी बैठ जाओ चुक करके इस प्रकार से एक अगोशित अपात का लगाने का प्रयाज ब और उनका यही मकसद होगा शायद कि मेरी आवाज को भी दबाया जाए लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि यह युवा आवाज है अर्विन केजरिवाल की एक सिफाही की आवाज है यह आवाज दबने वाली आप कारवाईयां मेरे खिलाब जितनी मर्जी करी आरोग जितने मर्जी लगाई लेकिन यह आवाज ना दबेगी ना बंद और अंत में मैं हाज जोड कर बस इतनी विनिती करना चाहूँगा आप सब मीडिया के साथ कि यह जो आप लगातार पिछले तीन दिन से बीजेपी के जहासे में आकर यह चला रहे हैं कि कोई फर्जी वाड़ा हो गया फर्ज सिगनेचर हैं मेरा आपसे हाज जोड कर निवेदन है कि इस प्रकार की जूठी खबरे ना चलाएं मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप सच दिखाएं आप लोग इस लोग कंतर के चौथे स्थम्ब हैं क्रिपए करकर बीजेपी के प्रोपगेंडा में आप एक छोटे सेक्शन ऑफ मीडिया ने जरूर एक प्रोपगेंडा चलाने का प्रयास किया और मुझे मजबूरन उनके खिलाफ कानूनी कारवाई करनी पड़ी क्योंकि ना रेकॉर्ज में ना कंप्लेंज में ना पालन रिटन में कहीं जरी शब्त का प्रयोग किया और अंत में मैं इतना ही कहूंगा कि जिन जिन सांसदों ने मेरे खिलाफ फोरजरी के आरोप लगाए सदन के बाहर मैंने देखा कई सारे बीजेपी के लोगसभा के सांसदों ने बयान राजसभाट को शायद किसी सांसद ने नहीं दिया लेकिं लोगसभा के कुछ सांसदों ने मेरे खिलाफ ये बयान मुझे उनके खिलाफ भी मजबूरन कमिटी और प्रिवलिग नियाय मांगने के लिए जाना पड़ेगा उनके खिलाफ दर्थ और कोट के बाहर पार्लिमेंट के बाहर नियाय पाले का नियाय की गुहार लगाने मैं हर संभाव लड़ाई के लिए तयार हूँ मैं बीजेपी से डरता नहीं बहुत बच बच नहीं अभी मुझे आज का जो विशे है इस विशे पर मुझे नहीं मिला है पर मेंटेरियन मेरी गुडविल मेरी खराब करने के लिए एक प्रोपगेंडा जो बीजेपी ने चलाया है उसका जवाब देने के लिए आज मुझे सामने आना पड़ा तांकि दूद का दूद और पानी का पानी सारे जवाब अब इसे सादिकास को चली तरह राय।